बच्चों के लिए वीडियो है यूपी टेक की काउंसिलिंग जोरों से चल रही थी बच्चों ने बढ़ चड़के पाटिसिपेट किया और उन्होंने अपनी च्वाइस फिलिंग करी च्वाइस फिलिंग के बाद आज वह रजल्ट का वेट कर रहे हैं इससे पहले बच्चे पूच रहे थें सर हमारी रेंक कहा है हमारी हमारा रेंक कार्ड मला हमारा कौण सा नंबर है तो वोर नंबर वेटे आप जा कि अपनी Profile पर जा के चक चक कर सकते हो जैसे यहां पर किसी बच्चे का कोल least कैंडिट प्रोफाइल पर जाो और यहां पर कैंडिट्येंट नितिन कुमार गैंगवार इसके नंबर बन रहे है टोटल 2459 यानि 469 469 नंबर है यह अपने GCC का विद्यारती है इसका रोल नंबर यह रहा नितिन कुमार नाम है इसकी रैंक है 130 तो यहां पे आपकी All India Rank दे रखी है यहां पे आपको अपनी All India Rank चेक करनी है अब बच्चे ज बाद क्योंकि यहां पे एक पहली बात तो सर रिजल्ट कब आएगा रिजल्ट कब आएगा कई बच्चे नहीं हाल दभाई पादी भाई तो मुझे यह वीडियो इसली भी लेके आना पड़ा 19 तरीक को लिख रखके सीट अलोटमेंट मैंने आपको बोला था जैसे रिजल् दिखा रहा हूं एक तो यह यह हमारी जीसी का विद्यारती नितिन और एक अपना यह अभिशेक कुमार अभिशेक कुमार के टोटल नंबर अगर काउंट करें टोटल नंबर अगर हम बनाएं तो इसके नंबर बनते हैं 452 452 में इसको रैंक दे दिये 128 और जो यह नितिन 469 यानि 460 बोल रहा हूं अभी ताकि आप क्लियर कर लो 459 पे इसकी रैंक 130 इसकी रैंक कम होनी चाहिए दी इसकी रैंक ज्यादा आगी 130 452 वाले की 130 से ज्यादा रैंक होनी चाहिए दी उसकी रैंक 128 आगी तो ऐसी mistake अगर और भी बालकों ने करकी हैं तो GCC का एक हमारे GCC का ही बच्चा है यह बेटे उद्या चोहान सुबोर चोहान यह दोनों भाई थे यहाँ पे इस बच्चे ने तो शायद वर्ड लगाया मैं शायद वर्ड नहीं लिगा रहा हूं मैं तो आपको तथे दे रहा हूं फ fight for the true बिल्कुल सही बात है एके टीउ द्वारा जारी की गई बीटेक लेटल एंट्री का जो रेंग कार्ड है उसमें कुछ चात्रों की रेंग में समस्या है ज्यादा माक्स वालें की रेंग ज्यादा कम माक्स वालों की रेंग कम हना मैं आपको यह बताना चाहरा हूं कि ज इसके नंबर 452 है उसकी रेंग 128 दिखा रखी है यह बच्चा है इसकी रेंग बेटे अभिशेक कुमार की रेंग जो है 128 दिखा रखी है इसके अगर टोटल आप देखेंगे यहाँ पर आपको टोटल दिख रहा होगा इसका टोटल कितना बनता है 452 और बेटे यह जो बच हैंड फोल्डिड रिक्वेस्ट है बेटे और बोड से आपके यूपीटेक बोड से और आप भी अगर इस बात को मानते हो तो जरूर करना चाहिए बाकी आज बहुत बड़ा दिन है बाई गनेश जी का यह मेरे हाथ में मोधक है मैं मोधक का परशाद आप लोगों को भी मै कि आए था इंस्टिक्यूट में ही तो मैं यह आपके भ्याप्पे घा रहा हूं वही और भगवान से मेरी प्रातना है कि आप सब को आपका जो मंद चाहा कोलेज है वो मिल रहा हो चाहे वो हमारे जितने भी बालक है चतन्या है खुश्बू है खुशी है अंशिका है निति जो मन की या जो भी जो हमें कम से कम यूट्यूब पर भी देखते हैं बैटे मैं आपकी वाज बढ़के जहां मुझे लगेगा जहां लगेगा कि नाइन जाफ भी हो रही है जासे यहाँ पे क्लियर कट नाईन जाफ ही हो रही है मैं तो अभी RTA भी लगाँगा इस वीडिय और यह 452 rank 122 आपको लग रहा होगा मैं ऐसी बोल रहा हूं तो मैं आपको screenshot दिखा देता हूं पेटे एक मिंट यार screenshot दिखाता हूं आपको कि आपको screenshot दिखाता हूं एक सेगंड दो भाई तब तक आप अगर अभी भी हमारे इस पर नहीं जुड़े हुए तो जुड़ जाओ भाई आपको मैं screenshot दिखा देता हूं कोई दिक्कत नहीं है यह देखो पेटे screenshot खुल गया है ठीक है यहां पे यह भाई अभी अभी शेक कुमार बच्चा इसका टोटल कर लेना 452 टोटल में नंबर कितने बन रहे हैं 128 ऐसे अगर किसी और भी बच्चे का है तो प्लीज बताना बेटे बाकी आपकी वेबसाइट पर लिख रखा है यह इस बच्चे के नंबर है जी सी से मैंने यह री पोस्ट कर दिया है जी सी सी इंस्टिड्यूट की दरफ से हम अपने बालकों के साथ नहीं घड़े होंगे तो कौन घड़ा होगा ठीक है तो इसी के साथ मैं यह जरूर कहने चाहता हूं सबसे लास्ट कि सर रिजल्ट कब तक आएगा बिटे अगर आठ बजी आता है अगर 9 बजी आते अगर 10 बजे भी आया तो भी आपका लाइव आएगा निचे एकवार जया माता दी लिग देना गनपती बाबा मोरिया लिग देना शिरी गनेश का आज इतना बड़ा दिन है गनेश चतुर्थी वाला दिन है तो आज तो भाई आ गोड़ ब्लेस योड़ टेक केर शबागेर इसके साथ जाते जाते मैं यह जरूर बोलूँगा माता पिता का अश्रवाद लेना है पोस्टिव अपने ब्रेन को बनाए रखना है आपका बड़े भाई होने के नाते जो हम कर पाएंगे वो करने की पूरी कोशिश करेंगे आज तक किया है आगे भी करेंगे भाई धन्यावाद भाई धन्यावाद